नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे footing casting होने के बाद कॉलम का मार्किंग कैसे करना है। जब भी हम footing casting करते हैं उसके बाद हमें वहाँ पे क्या करना होता है, कॉलम casting करना होता है, क्योंकि हमारा जो कॉलम है वो नीचे से फर्स्ट सेकंड या जितने भी आपके फ्लोर है वहाँ तक कंटिन्यूसली जाएगा। तो वो कॉलम का जो मार्किंग है वो सबसे पहले हमें फुटिंग के करना पड़ेगा। तो वो कैसे करना है, वहाँ पे कौन सी कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है, वो मैं आपको इस वीडियो में प्रैक्टिकली बता देता हूँ। तो चलिए दोस्तों चलते हैं हम साइट पे। यहाँ पे देख सकते हैं आप जो भी हमारा फुटिंग है वो casting हो गया है, देखिएगा। और footing casting होने के बाद यहाँ पे जो वर्क है वो चलता है कॉलम का मार्किंग करने के लिए। कॉलम यहाँ पे देखिएगा जो कॉलम है उसका रेनफोर्समेंट आप देख सकते हैं। उसके बाद क्या होगा, जो कॉलम है वो casting करने के लिए वहाँ पे हमें स्टार्टर का मार्किंग करना पड़ेगा। Column starter उसे बोलते हैं। तो वहाँ पे मार्किंग करने से पहले हमें क्या करना है, जो लाइन डोरी का यूज़ करके सभी जो कॉलम है वो चेक करने हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा सभी कॉलम के लिए लाइन डोरी लगवाई हुई है। जो भी आपका लाइन आउट का ड्राइंग होता है उसी हिसाब से हमें वहाँ पे लाइन डोरी लगवा देनी है। लाइन आउट के ड्राइंग में सभी जो डायमेंशंस दिए जाते हैं वहाँ पे हमें उसी हिसाब से लाइन डोरी लगवानी है और कॉलम जो है वो सभी कॉलम चेक करने हैं। देखिएगा किस तरह से लाइन डोरी लगवाई है और कॉलम का जो फेस है वो आपको आसानी से वहाँ पे मिल जाता है। ओके, ये जो लाइन डोरी है वो कॉलम के कंक्रीटिंग के साथ वहाँ पे लगवाई जाती है। यहाँ पे हमारा कंक्रीटिंग होगा तो लाइन डोरी के हिसाब से हमारा जो कॉलम है वो आसानी से हमें मिल जाता है। तो देख सकते हैं आप जो लाइन डोरी का यूज़ करके और उसी के साथ ही जो प्लम बॉम्ब है उसका यूज़ करके वहाँ पे फुटिंग पे किस तरह से कॉलम का मार्किंग किया जाता है। देखिएगा जो हमारी लाइन डोरी है उसे और प्लम बॉम्ब का जो लाइन डोरी है उसे मिलवाना है और वहाँ पे हमें नीचे फुटिंग के ऊपर जो मार्किंग है वो कर देना है। जो भी हमारा कॉलम का साइज़ होगा, कॉलम का साइज़ हमारा होता है नौ इंच बाय पंद्रह इंची या नौ इंच बाय अठारह इंची। इनमें से जो भी आपका कॉलम का साइज़ होगा आरसीसी डिज़ाइन के हिसाब से वो हमें वहाँ पे मार्किंग करना है। तो इस तरह से आप वहाँ पे काम करोगे तो आपका जो काम है वहाँ पे कहीं भी, भी गलत नहीं होता है। एक बेहतर काम वहाँ पे आसानी से हमें वहाँ पे हो जाता है और कॉलम का जो पोजीशन है वो गलत होने के चांसेस भी वहाँ पे कम हो जाते हैं। तो इस तरह से अच्छे क्वालिटी का काम आपको करना है। और जब भी आप अपने घर का कोई भी काम करते हो उस वक्त याद रखिएगा जो कॉन्ट्रैक्टर है वो अच्छे होने चाहिए। कॉन्ट्रैक्टर एक्सपीरियंस वाले होंगे, क्वालिटी वाले होंगे तो आपका जो काम है वो भी बेहतर क्वालिटी का ज़रूर बन जाता है। और याद रखिएगा इंजीनियर का भी सलाह आपको ज़रूर लेना है। जब भी कोई भी आप आरसीसी का काम करते हो तो इंजीनियर की सलाह के बिना आपको कोई भी काम वहाँ पे नहीं करना है। जो भी अनस्किल वाले जो कॉन्ट्रैक्टर है, लेबर हैं, उनकी बात सुनकर आप क्या कर देते हो, कोई भी वर्क आसानी से वहाँ पे डायरेक्टली बिना इंजीनियर से बात किए कर देते हो।
उसके बाद बाद में क्या हो जाता है, बहुत ही बड़ी दिक्कत आपके सामने आ जाती है, काम वहाँ पे आपका गलत हो जाता है और आपका नुकसान भी वहाँ पे हो जाते हैं। तो ये सभी चीज़ें दोस्तों आपको याद रखनी है।
तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। दोस्तों इसी तरह के मैं सिविल रिलेटेड वीडियोज़ आपके लिए लाता रहता हूँ। जब भी आप अपने घर का कोई भी काम करते हो या आप सिविल इंजीनियर हो तो ये जो चैनल है वो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।